So, hello my beautiful and lovely friends, welcome back to my YouTube channel Get Pring with Ekta Singh 6th August 2022 को हर साल की तरह साड़ी स्पीक भुपाल चैप्टर नाशनल हैं लूम डे सेलिबरेट कर रहा है और इस बार की थीम रखी गई है एक तुकडा खादी का है मतलब आपको खादी को प्रमूट करना है मेरी साड़ी तो खादी की थी ही पर उसके साथ में मेरे पास में कोई नेकपिस नहीं था तो मैंने खादी का ये नेकपिस रेडी किया है और मैंने इसमें कोशिश किये कि मैं साड़ी को भी प्रमूट करूँ ना सिर्फ खादी को बलकि साडी को भी मैं प्रमोट करना चाहती थी तो मैंने इसलिए इसको थोड़ा कुछ इस तरीके से और यूनिक स्टाइल से बिनाया है कि हमारी साडिया भी इसमें प्रमोट हो सकें तो चलिए शुरू करते हैं यह जो फोटो आप देख रहे हैं यह है लौड महालक्षमी अम्बाबाई इनका टेंपल महराष्ट के कोलापूर में स्थित है महालक्षमी अम्बाबाई को जब आप ध्यान से देखेंगे तो इनने बहुत यूनिक स्टाइल से साड़ी और जूल्री पहनाई गई है इसी से इंस्पायर होके मैंने यह नेकपिस रेडी किया है इस नेकपिस को बनाने के लिए मुझे किन-किन चीज़ों की ज़रूत थी और किस तरह से मैंने इसे बनाया है अब हम आगे वही देखेंगे सबसे पहले हम एक कार्डबोर्ट के उपर स्क्वेर कट कर लेंगे स्क्वेर आप किसी भी साइस का ले सकते हैं मैं इस साइस का स्क्वेर लूँगी इस स्क्वेर के उपर हम फ्याविक ओल लगाएंगे यह मैंने फोम ली है यह आप मार्केट से पर्चेस कर सकते हैं या आप नई शर्ट्स खरीदते हैं उसके अंदर भी आपको लगी हुई मिलती है इस स्क्वेर को हम इस फोम के उपर चपका देंगे अब हम इसे कट कर लेंगे यह कट हो गया है अब मैं एक कपड़ा लूँगी यह खादी का कपड़ा है मेरी साडी से ही बचा हुआ कपड़ा है कपड़े से कपड़े को चिपकाईब इसके उपपर जब कपना चारों तरफ से चिपक जाए तो सिक्यूर करने के लिए हम पीछे से एक और कार्ट बोट का टुकड़ा चिपकाएंगे और सूखने के लिए साइड में रख देंगे गूगल पे से आप अमबा भाई के फेस के फोटोज को प्रिंट आउट निकाल सकते हैं मुझे ये वाला फेस जादा पसंद आया है तो मैं इसी को यूज करूँगी और इसी के नाप से बकरम के उपर माक करते हुए बकरम को कट कर लूँगी बकरम को कट करने के बाद इसे एक साइड से हम वाइट कलर से पेंट कर लेंगे यह paint हो गया है और इसे भी अब हम side में सूखने के लिए रख देंगे अब हम इसके आगे की preparation करेंगे यह मैंने cotton का कपड़ा लिया है आपको इस type से कपड़ा लेना है जिसको देख के आपको ऐसा लगे जिसे यह साड़ी की borders है तो मैंने इसी लिए इस type का lining वाला कपड़ा लिया है और इसकी ऐसे plates बनाते हुए हमें stitch करते जाना है देखिए यह complete होने के बाद में इस तरीके से नजर आएगा इसे अब हम हमारे खादी के base के ओपर fix कर लेंगे इसे हम stitch करके ही fix करेंगे जिससे कि यह काफी मजबूत बना रहेगा और बिल्कुल भी अपनी जगे से हिलेगा नहीं यह देखिए stitch होने के बाद में कितने अच्छे से यह इसके उपर fix हो गया है अब हम इसके आगे की preparation करेंगे अब जो पक्रम हमने paint करके रखा था उसके उपर हम अमबा भाई का face जो हमने select किया था उसे हम tress करेंगे as it is carbon की help से यह face को हमने बहुत अच्छे से ट्रेस कर लिया है अब हम इसके paint करेंगे जहाँ पर yellow है वाँ yellow जहाँ पर black है वाँ पर black face paint हो जाने के बाद में मुकुट को और उनकी jewelry को हम बनाएंगे diamond मोती और कुंदन से ताकि यह और attractive लगे diamond मोती और कुंदन लगने के बाद आप देख सकते हैं face कितना attractive लग रहा है इसे मैंने फेविकॉल की help से लगाया है तो इसे सूखने के लिए मैं side drug दूँगी आप देख सकते हैं सूखने के बाद face कितना सुन्दर दिख रहा है अब मैं face के ओपर बिंदी बनाऊंगी जो महराश्चियन style की बिंदी होती है और पूरे बकरम को बहुत अच्छे से face के according कट कर लूँगी neck piece के लिए लखुरी के मोती और मैकरम का धागा लिया है मैंने अपने हिसाब सी लखुरी की मूतियों को मैंने پिरो के आगे knot बांदी है और इसे इत्ता लंबा मैंने cut कर लिया है आप अपनी length के हिसाब से cut कर सकते हैं दोनों साइट के धागे को इक्वल लेकर हम उसे कट कर लेंगे ताकि हमारा नेक पीस बनाने में हमें आसानी हो और मोतियों के आगे मैंने बहुत अच्छे से नौट बन दिया है ताकि वहां से मोती हिल ना सके नेक पीस को टाइट और लूस करने के लिए मैकरम के दोनों एंड्स को हम छोटे मोती के अंदर पिरोएंगे जिससे कि हम नेक पीस को टाइट और लूस कर सके मोतियों के आगे के हिस्से को जिसको हमने नौट लगा कर छोड़ दिया था उसे अब हम हमारे बेस के पीछे इस तरीके से इकवल लेवल पे सेट करते हुए स्टिच करेंगे उपर से भी और नीचे से भी इसे बहुत अच्छे से हमें स्टिच करना है ताकि यह मैकरम यहां से बिल्कुल भी ना हिले face को और मजबूती देने के लिए मैने एक मोटे golden color के पेपर के उपर इसको चिपका लिया है और अब मैं इसे शेप में कट करके base के उपर fix करूँगी face को cut करने के बाद glue gun की help से पहले मैं इसे इसकी उपर fix करूँगी इस तरह से इस तरह से मुझे ये फेस रखके फिक्स करना है ग्लूवन की हेल्प से और उसके बाद उसे मैं स्टिच भी कर लूँगी अब में इसके उपर एक छोटी सी प्यारी सी महराश्टिय नचिप काऊंगी देखें नचिप काने के बाद ये कितना खुबसूरत नजर आ रहा है अमबा भाई की फोटो की तरह इस नेकपिस को मैंने पूरी कोशिश की है बनाने की I hope मेरा आज का ये वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिलकुल न भूले और मेरे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ में ज़्यादा स्यादा शेयर करें लाइक करें और सब्सक्राइब करें आय होप मैं बहुत अच्छे से इस नेक्विस को बना पाई होंगी और आप लोगों को समझा भी पाई होंगी थाइंक यू